Hello everyone, welcome to the channel Go to Success. और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसा कि हमने पहले बात किया था कि एडमिट कार्ड रिलीज़ हो चुके हैं और कुछ पोस्ट कोड के लिए आपको फ़ोटो आइडेंटिटी डिटेल्स डालनी है या उनको अपडेट करना है और फ़ोटो का साइज़ कितना होना चाहिए वो यहाँ पर दिया गया है पाँच सात इंच, ये जो है वो आपको फ़ोटो का साइज़ दिया गया है। ठीक है, तो अगर आपको एडमिट कार्ड निकालना है तो आप इस लिंक पर जाकर अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। और अगर आपको अपडेट करना है post code one twenty two five twenty and one twenty two one one six twenty, eighty nine twenty को छोड़कर, तो आपको पहले यहाँ पर साइन इन करना होगा। साइन इन के लिए डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर डेट, मंथ, ईयर, टेंथ का रोल नंबर, टेंथ का पासिंग ईयर, पासवर्ड और उसके बाद ये विजुअल कोड जो है इसको यहाँ पर फिल करना होगा। Then आप साइन इन कर पाएंगे। ठीक है, अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो आपको फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप फॉरगॉट, फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करते हैं तो आपसे कुछ पर्सनल डिटेल्स पूछी जाएंगी और उसके बेस पर आपको पासवर्ड रीसेट के लिए ऑप्शन दिया जाएगा। ये देखिए, फॉरगेट पासवर्ड करने के बाद ये लिंक आपके पास खुलेगा। अपना रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें डालना है और रजिस्ट्रेशन नंबर क्या होता है, डेट ऑफ बर्थ, मंथ और ईयर, टेंथ का रोल नंबर और पासिंग ईयर। ठीक है, ये भरने के बाद get O T P on your registered mobile number, email to reset password, और आपके मेल आईडी पर या रजिस्ट्रेशन या माफ़ कीजिए रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी भेज दिया जाएगा। जैसे ही ओटीपी आता है, आप इसको फिल करने के बाद आपकी ओटीपी के लिए लिंक खुलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आ जाएगा और वो आपको चेंज पासवर्ड के लिए लिंक मिल जाएगा जैसे ही आप ओटीपी डालते हैं। इस तरह से आप अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं और फिर बैक जाकर दोबारा से वही process, date of birth, tenth passing year, tenth roll number और जो विजुअल कोड है वो डालकर उसके बाद आप अपना पासवर्ड डालकर साइन इन कर पाएंगे। और जब साइन इन कर लेते हैं तो उसके बाद फिर ऊपर कई, कई सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं, उसमें से अपडेट फ़ोटो का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको अपडेट करना है। बाकी जो भी चीज़ें दी गई होंगी वो आप कर सकते हैं। Thank you so much, good luck.